नमस्कार, मैं हूं आपके साथ साक्षी और आप देख रहे हैं next nine life. आज के प्रोग्राम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। प्रोग्राम की शुरुआत करेंगे शुरुआत करेंगे shiv thakre से। BiggBoss सीजन सोलह को लेकर नए अपडेट हम आपको पहुंचा रहे हैं और लगातार नए अपडेट्स को लेकर हम आपको सूचित भी कर रहे हैं कि आखिर क्या क्या हो रहा है। इस वक्त सबसे बड़ा जो अपडेट आया वो यही आया है कि अर्चना गौतम बिग बॉस में वापस आ चुकी है। अर्चना गौतम और shiv thakre के बीच एक बहुत बड़ा झगड़ा हुआ था, जिस झगड़े में हमने देखा कि अर्चना गौतम ने shiv thakre की गला पकड़ लिया, उन पर हाथ उठाया। ये सरासर नियमों के खिलाफ है। बिग बॉस के कुछ नियम है कि आप एक दूसरे पर हाथ नहीं उठाएंगे, कोई किसी को कितना पोक करे, कोई किसी को कितना उकसाए, लेकिन आप किसी पर अपना हाथ नहीं उठाएंगे। और हमेशा से ये होता गया है। अर्चना गौतम खुद भी काफी लड़ाई करती है और उन्हें दो बार बिग बॉस वार्निंग भी दे चुके। हालांकि हमने देखा कि शुक्रवार और शनिवार जिस तरह से सलमान खान ने आकर वाटर लगा दी, जी हाँ, यहाँ पर shiv thakre को बोला कि क्या आपका ये प्री प्लान था, आप थोड़ी देर पहले डिसाइड कर रहे थे कि दो बार बिग बॉस उन्हें वार्न कर चुके हैं, लेकिन फिर भी अर्चना गौतम को आप जबरदस्ती बिना किसी मुद्दे के आप वहां पर पहुंचे, उन्हें उकसाया और उन्होंने आपका गला पकड़ लिया। हालांकि गला पकड़ना गलत था, वॉयलेंस गलत है, लेकिन उकसाया आपने बाहर के मुद्दे पर। यहाँ पर अर्चना गौतम की जो वापसी हुई उसकी सबसे बड़ी वजह यह थी कि जिस मुद्दे पर उन्हें उकसाया गया, जिस मुद्दे पर उन्होंने हाथ उठाया, वो मुद्दा बाहर का मुद्दा था, ना कि घर के अंदर का मुद्दा था। तो यहाँ पर अगर आप घर के अंदर के मुद्दे पर ही करते तो शायद shiv thakre का जो जो डिसीजन है वो सही होता। साथ ही आज हम आपको बताएंगे कि शिव की जिंदगी को लेकर खुलासे क्या है, क्या किस्से हैं। हम आपको बताना चाहेंगे कि ये शिव जो बिग बॉस में इस वक्त खास नजर आ रहे हैं, किस तरह की लाइफ गुजारते हैं, कितना पैसा वो बिग बॉस से हर हफ्ते ले रहे हैं, साथ ही उनके परिवार में कौन कौन है। आप जानना चाहते होंगे क्योंकि कहीं ना कहीं शिव आपके भी फेवरेट होंगे और आप बिल्कुल सोच रहे होंगे कि शिव ने बिल्कुल सही डिसीजन लिया है। साथ ही आपको बता दें कि इस सीजन में यहाँ अब कुछ ही कंटेस्टेंट बाकी है। सुम्बुल तौकीर बाकी है, शाहरीन भनौट बाकी है, टीना और निमृत, अब्दुल और साजिद खान, प्रियंका, अंकित जैसे कई सारे अभी भी यहाँ पर कंटेस्टेंट हैं। एमसी स्टैन यहाँ पर है। गौरी को अभी बाहर कर दिया गया है। गौरी नागौरी जो कि हरियाणा की शकीरा कहलाई जाती हैं, बिग बॉस में उन्होंने बहुत अच्छे से अपने चार हफ्ते गुजारे हैं और अब उन्हें वहां से निकाल दिया गया है। लेकिन वहीं आपको बता दें कि अब्दुल रोजिक इस वक्त काफी अच्छी लिस्ट में चल रहे हैं और उसी के साथ जो है उनका एक अच्छा यहाँ पर नाम भी आ रहा है। तो इसी बीच जहां shiv thakre को लेकर, क्योंकि shiv thakre भी काफी अच्छे ट्रेंडिंग में चल रहे हैं, वो बहुत अच्छा जो है किसी से सामने दिखना, तो कैमरे के सामने एक अच्छी अपनी इमेज लेकर आए, लेकिन कहीं ना कहीं जो ये हफ्ता बीता इस हफ्ते को लेकर उनकी जो टी आर पी है वो ऊपर नीचे हो गई।
आपको बता दें कि बिग बॉस से निकलते ही अर्चना गौतम की T R P I, T R P list सबसे ऊपर है। इस लिस्ट में बहुत अच्छी पोजीशन उन्होंने पाई है और टीना भी इसी लिस्ट में शामिल है, लेकिन सुंबुल तौकीर इस लिस्ट से बाहर हो चुकी है। बिग बॉस का नया अपडेट हमने आपके बीच पहुंचाया है। अब बारी है कि shiv thakare कौन है और क्या ताल्लुक रखते हैं। shiv thakare जिस तरह से इस शो में काम कर रहे हैं, हमने देखा कि साजिद खान अब्दुल के साथ मिलकर यहाँ पर shiv thakare एक बहुत अच्छे प्री प्लान्स करते हैं, बहुत अच्छे प्लान्स बनाते हैं। हालांकि कभी उनका ऐसा खास प्लान देखने को नहीं मिला, लेकिन मुद्दे पर बोलना, हमेशा अपनी बात रखना वो बहुत अच्छे से करते हैं। वहीं अगर हम बात करें अर्चना गौतम की, अर्चना गौतम जहां लोग शुरुआत के दो हफ्ते अर्चना गौतम को पसंद करते थे, आगे के हफ्ते में उनसे इरिटेट होने लगे। हालांकि खुद स्टेज पर सलमान खान ने ये बात रखी कि अब इरिटेट तो मत करो, यहाँ के कई कंटेस्टेंट इरिटेट भी करने लगे हैं, अब तो आप बेफिजूल की बातों पर लड़ रहे थे। तो बिग बॉस में सब कुछ तो चलता रहेगा, आगे भी अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। इसी बीच शिव की ये रिपोर्ट हम आपको दिखाना चाहेंगे, तो देखिए रिपोर्ट।
BiggBoss सीजन सोलह की तारीफ हर जगह हो रही है। ऐसे में इस साल इस शो में shiv thakare भी नजर आ रहे हैं। अभी तक दर्शक अपने गेम को काफी ज्यादा पसंद कर रहे हैं। बता दें, इससे पहले उन्हें एम टी वी के स्टंट बेस्ट शो roadies के ऑडिशन राउंड में भी देखा गया है। इस दौरान करण कुंद्रा अपनी सिंपल सिटी देखकर काफी ज्यादा इंप्रेस हो गए थे। चलिए जानते हैं shiv thakare के करियर के बारे में। बीते एपिसोड में सलमान खान ने खुद shiv thakare के गेम की तारीफ की थी। बेहद कम लोग जानते हैं, लेकिन shiv thakare मराठी बिग बॉस के विनर भी रह चुके हैं। बिग बॉस सीजन सोलह में भी अपने अनोखे अंदाज से वह बिग बॉस के घर में धूम मचा रहे हैं। शो के शुरुआती दिनों से ही shiv thakare ने सलमान खान का दिल जीत लिया था। शिव के लिए इतना कुछ कहना आसान नहीं है। शिव के परिवार की बात करें तो उनका उनके पिता का पान की दुकान हुआ करती थी, जहां वे अपने पिता के साथ काम करते थे। साथ ही वे अपनी बहन के साथ न्यूज़पेपर भी बेचा करते थे। उन दिनों शिव दूध भी बेचने का काम किया करते थे। इसके बाद शिव ने डांस क्लास खोला, जहां से उनकी अच्छी कमाई की जाती थी। अपने बैकग्राउंड के बारे में उन्होंने खुद roadies के ऑडिशन में खुलासा किया था। इतनी मेहनत करने के बाद उन्हें काफी मुश्किल से ये मुकाम हासिल हुआ है। बता दें, अभी तक दर्शकों को उनका गेम काफी ज्यादा पसंद आ रहा है। अब देखना ये होगा कि मराठी बिग बॉस जीतने के बाद क्या शिव बिग बॉस सीजन सोलह के विनर बन पाएंगे। अगर आपको यह स्टोरी अच्छी लगी तो इस इसको जरूर शेयर करें। इसी बीच आपको और भी स्टोरी हम बताने जा रहे हैं, क्योंकि shiv thakare के जिंदगी का इकलौता यही किस्सा नहीं बल्कि और किस्से हैं। shiv thakare की जिंदगी के कुछ ऐसे किस्से जिसे जान आप भी रो पड़ेंगे। जहां यहाँ पर दो हज़ार पंद्रह में save roadies rising season protein में सेलेक्ट हुए थे और साथ ही वो वहां पर पॉपुलर भी हो गए थे। सेमीफाइनल तक shiv thakare एलिमिनेट भी हो गए थे।
शिव का जन्म नौ सितंबर उन्नीस सौ नवासी को अमरावती महाराष्ट्र में हुआ था। shiv thakre की उम्र इस समय तैंतीस वर्ष है। उन्होंने अपनी पढ़ाई विद्यालय अमरावती से की और G H Raisoni college of engineering Nagpur Maharashtra से उन्होंने ग्रेजुएशन पूरा किया। आर्थिक स्थिति मजबूत न होने की वजह से उन्होंने इंजीनियरिंग के बाद सिवनी न्यूज़ पेपर सब बेचना शुरू कर दिया था। आपको बता दें कि shiv thakre कोरियोग्राफर रहे हैं, तभी उन्होंने अपनी डांस क्लास शुरू की थी। दो हज़ार उन्नीस में save the anti social network का भी उन्होंने हिस्सा लिया था। मराठी BiggBoss सीजन टू में shiv thakre ने हिस्सा लिया और वहां पर उन्होंने ये शो जीत भी लिया था। इन्हें ट्रॉफी में के साथ सत्रह लाख रुपए मिले, जिसके बाद वो BiggBoss सीजन सोलह का हिस्सा बन गए। इन्होंने अपने द्वारा एक इंटरव्यू में बताया कि इमरान हाशमी उनके फेवरेट एक्टर हैं और वो फिल्मों में विलेन का किरदार निभाना चाहते हैं। इनकी फैमिली की बात करें तो इनके माता पिता, बहन मनीषा ठाकरे जिनकी शादी हो चुकी है, इनकी ये फैमिली है। इनकी लव लाइफ की बात करें तो ये bigg boss Marathi season two की कंटेस्टेंट veena jagtap को डेट कर रहे थे। दोनों एक दूसरे के साथ म्यूजिक वीडियो में भी नजर आए। अभी दोनों रिलेशनशिप में है या नहीं, इसके बारे में कोई जानकारी स्पष्ट नहीं है। यहाँ पर अभी तक इन्होंने कोई ऐसी लव लाइफ शुरू नहीं की, लेकिन लगातार एक किस्से में सबसे ज्यादा चर्चा में आने लगे। जी हाँ, यहाँ पर उन पर ये भी हो रहा है कि शायद उन्होंने एक गेम खेला, एक बहुत बड़ा गेम कि वो किस तरह से अर्चना को उकसा सके। BiggBoss सीजन सोलह में कंटेस्टेंट के बीच जमकर हंगामा हो रहा है। गुरुवार के एपिसोड में दो कंटेस्टेंट के बीच जमकर लड़ाई हुई। shiv thakre और अर्चना गौतम के बीच लड़ाई ने सारी हदें पार कर दी थी। दोनों के बीच लड़ाई एक टिश्यू पेपर पर शुरू हुई और मारपीट तक पहुंचने वाली थी। अर्चना ने shiv thakre का गला पकड़ लिया, जिसके बाद शिव का गुस्सा फूट पड़ा। इस पूरे बवाल के बाद अर्चना को शो से बाहर का रास्ता दिखा दिया। फिलहाल वो वापस आ चुकी हैं, लेकिन जिस तरह से यहाँ पर shiv thakre फिर से एक बार चर्चा में बन गए। शुरू के हफ्ते से अब तक शिव खास अच्छा रिस्पॉन्स कर रहे हैं और ऐसे ही बड़े विवादों में वो सामने भी आते हैं और इस तरह से जहां पर शिव सामने आए हैं काफी चीजें देखने को मिल रही हैं।